हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग हल करने वाले हैं class 10th के मैथ का जो चैप्टर है फोर dvighat samikaran, ठीक है। तो देखिए इस चैप्टर से कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो कि पिछले वर्ष पूछे गए थे, ठीक है। कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि आपके दो नंबर के लिए आए थे, कुछ आपके इसमें क्वेश्चन ऐसे भी है जो कि आपके चार नंबर के लिए आए थे, और कुछ ऐसे क्वेश्चन जो कि छः नंबर के लिए पूछे गए थे, ठीक है। तो बारी बारी से सभी प्रकार के क्वेश्चन को एकदम से हल करा दूंगा, ठीक है। बस इसको ध्यान से समझ लीजिएगा, सब कुछ आप एकदम से क्लियर कर लेंगे। जैसे यहाँ पर दिया है कि dvighat samikaran थ्री एक्स स्क्वायर माइनस के टू रूट में सिक्स प्लस में टू बराबर में जीरो के मूल होंगे, ठीक है। अब इसका मूल कैसे निकालेंगे, सिंपल तरीका मैं आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहला चीज़ कि अगर कहीं पर भी आपसे पूछ दे कि मूल निकालिए तो सिंपल आपको क्या करना है, गुणनखंड कर देना है, ठीक है। अब ये रूट वाला मामला है तो इसका गुणनखंड कैसे होगा, सिंपल है, तीन का इसके साथ गुणा करेंगे, ठीक है। अब ये तो सबको पता है, तो तीन दूना आपका हो जाएगा कितना, छः, ठीक है, ये हो जाएगा छः। अब आपको पता होना चाहिए कि छः को हम रूट का छः गुणे रूट का छः इस तरीके से हम लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि रूट छः गुणे रूट छः आपका फिर से क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, ठीक। अब एक रूट छः और एक रूट छः इन दोनों को अगर हम जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा, दो रूट का छः हो जाएगा। बस यही चीज़ तो हमें चाहिए। यहाँ पर क्या है, दो रूट छः है, मतलब कि यहाँ पर प्लस है, तो इन दोनों को गुणा करेंगे छः आ जाएगा, मतलब कि छः को कुछ ऐसा तोड़ेंगे कि जोड़े तो ये इतना आ जाए और गुणा करें तो ये छः आ जाए, तो वही चीज़ तो आ रहा है, बस फटाफट कर देते हैं। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा कि थ्री यक्स का स्क्वायर माइनस में अब ये वाला रूट छः, तो रूट छः और यक्स यहाँ पर प्लस है ना, तो प्लस में रूट छः यक्स फिर प्लस का ये दो, ठीक है। ये छः नहीं लिखते हैं, दो ही लिखते हैं, गुणनखंड का नियम आपका यही होता है, ठीक है। जीरो है तो जीरो हमने लगा दिया। अब इसको हम अलग कर लेते हैं तो ये आपका हो जाएगा थ्री यक्स का स्क्वायर माइनस में ब्रैकेट्स पहले माइनस है, अंदर वाला आपका प्लस हो जाएगा, ठीक है, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, तो रूट का छः यक्स माइनस में रूट का छः एक्स प्लस का दो बराबर में जीरो, ठीक। अब यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी एक्स है, ठीक है, और उसके साथ ही साथ इस रूट छः को हम और क्या लिख सकते हैं, इस रूट छः को हम रूट का तीन गुणे रूट का दो ऐसे भी हम लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे हमने छः को, ये छः को हमने रूट छः गुणे रूट छः कर दिया था, उसी तरीके से इसको भी तो हम कर सकते हैं रूट तीन गुणे रूट तीन। इसमें भी हमें एक रूट तीन मिल रहा है, यहाँ से भी हमें एक रूट तीन मिल जाएगा, तो हम उसी को कॉमन कर लेंगे। रूट तीन हमने कॉमन कर लिया, यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी एक्स है, तो ये एक्स भी हमने कॉमन कर लिया, ब्रैकेट लगा लेंगे। अब यहाँ से एक रूट तीन आपका कॉमन में आ चुका है, तो एक रूट तीन बचा है ना, तो वही वाला यहाँ लिख लेंगे रूट तीन। यहाँ पर दो बार एक्स है तो एक ही एक्स आपका बच जाएगा, तो यहाँ पर हम लिख लेंगे ठीक, अब इसके बाद से यहाँ पर क्या बचा है, तो ये वाला मान लीजिए छः में से तीन तो आपका कॉमन में चला गया, ये बचा है तो माइनस का रूट का दो। ठीक, अब यहाँ से यहाँ से आपका रूट छः जो है, ठीक है, इसमें से आपको ये और ये दो चीज़ मिल रहा है। अब यहाँ पर रूट ये जो दो है इसको भी हम लिख सकते हैं क्या, रूट का दो गुणे रूट का दो। ठीक, मतलब कि यहाँ से हमें एक रूट दो मिल जाएगा, यहाँ से भी एक रूट दो मिल जाएगा, तो यहाँ से हम कॉमन ले लेंगे, माइनस है तो माइनस लगा लेंगे और रूट दो हमने कॉमन ले लिया। ठीक, अब यहाँ पर हमारा रूट का तीन बचा है और यक्स भी बचा है, यहाँ से एक बार हमारा रूट दो मिल जाएगा, रूट दो बराबर में जीरो, इजली हो गया। ठीक है, अब इसको और इसको एक साथ ले लेंगे तो रूट का तीन यक्स माइनस का रूट का दो, और फिर इन दोनों में से दोनों सेम आया है, मतलब कि आपका सही है गुणनखंड। ठीक है, रूट का तीन एक्स माइनस का रूट का दो बराबर जीरो, सिंपल यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक, और एक चीज़ और कि मूल हमें बताना था ना, तो मूल बताने के लिए इसको थोड़ा सा और आगे हल कर लेंगे, तो लिखेंगे रूट का तीन एक्स माइनस का रूट का दो बराबर में जीरो, इसको हम इधर भेज देंगे तो रूट का तीन एक्स ये इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा रूट का दो, इसको हम इधर कर देंगे तो एक्स बराबर में रूट का दो बटे में रूट का तीन। ठीक है, गुणा करा इधर आ गया भाग करने लगेगा। अब इसी चीज़ को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, इसको भी हम x बराबर में दो बट्टे में तीन और इसको रूट में ऐसे भी कर सकते हैं। ठीक है, तो यही आपका मूल निकल गया। ठीक, और इसको भी हल करेंगे ऐसे ही तो आपका इतना ही आएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको करना है। उम्मीद है कि ये चीज़ आपको इजीली समझ में आ गया होगा। ठीक, अगला प्रश्न देखिए। अब अगला प्रश्न आपका कहता है कि ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग सत्ताईस हो, गुणनफल एक सौ बयासी हो। ठीक, तो देखिए इसको कैसे ज्ञात करेंगे। अब वो दोनों संख्या क्या है हमें नहीं पता है। ठीक, तो हम मान लेंगे कि माना दो संख्या की बात कर रहे हैं तो पहली संख्या, पहली संख्या, पहली संख्या हम मान लेते हैं कि यक्स। ठीक, अब इसमें एक चीज़ कहा है कि जिनका योग सत्ताईस है। ठीक है, दो ऐसी संख्या है जिनको जोड़ देते हैं तो सत्ताईस हो जाता है। ठीक है, अब आप देखिए कि पहला संख्या अगर यक्स है तो दूसरा संख्या कितना होगा, तो दूसरा संख्या सत्ताईस माइनस यक्स हो जाएगा। ठीक है, इतना ही होगा ना।
तो अब जैसे यहाँ पर कुछ लोगों को नहीं समझ में आएगा, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर पाँच क्या है, कंचे हैं, ठीक है, गोली, पाँच कंचे हैं, ठीक है, कंचा का ये चाहे गांव देहात में गोली कहा जाता है, तो पांच कंचे हैं, ठीक है, पांच कंचे में से दो कंचा अगर किसी को दे दिया जाता है तो फिर इस दूसरे व्यक्ति को कितना कंचा मिलेगा। तो आप कैसे इसको निकालेंगे, तो सिंपल है, दो को पाँच में से घटा देंगे तो इसको मिल जाएगा। उसी तरीके से एक को अगर टोटल आपके पास सत्ताईस है, ठीक है, एक को अगर यक्स मिल गया, ठीक है, एक को अगर यक्स मिल गया तो फिर दूसरे कितना मिलेगा, तो सत्ताईस में से यक्स घटा देंगे, वही आपका आ जाएगा, ठीक है। अब इतना करने के बाद से, ठीक है, सत्ताईस था योग हमने कर दिया। अब गुणनफल जो है एक सौ बयासी है, ठीक है, मतलब कह रहा है कि इन दोनों को जब गुणा कर दिया जाता है तो एक सौ बयासी हो जाता है। तो लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, तो प्रश्नानुसार कर देते हैं। तो यक्स फिर सत्ताईस माइनस का यक्स एक सौ बयासी, ठीक है, इसका गुणा इसमें कर देंगे तो सत्ताईस यक्स हो जाएगा, फिर इसका गुणा इसमें यक्स का स्क्वायर हो जाएगा बराबर में वन एटी टू, ठीक है। अब इसके बाद ये इन सभी को हम इधर लेके चले जाएंगे तो ये आपका हो जाएगा कितना, यक्स का स्क्वायर सबसे बड़ी घात, उसके बाद से ये वाला, ये आपका माइनस में था इधर आया प्लस में हो गया, फिर ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा सत्ताईस यक्स, फिर ये बराबर के इधर है तो प्लस में एक सौ बयासी, ठीक, इधर कुछ नहीं बचा जीरो। अब सिंपल इसका गुणनखंड कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक। तो एक सौ बयासी को हमें कुछ ऐसा तोड़ना है कि जोड़े तो सत्ताईस है, तो ऐसे कर लेंगे, एक सौ बयासी लिखेंगे तो दो नौ अठारह, दो एक नम दो, सात से कट जाएगा, ठीक है, सात एक नम सात, सात त्रिक इक्कीस, फिर तेरह का तेरह, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सात दूना चौदह हो जाएगा और ये तेरह, चौदह तेरह आपका सत्ताईस हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर गुणनखंड कर देते हैं, तो यक्स का स्क्वायर माइनस है तो माइनस लगा देंगे, फिर पहले चौदह लिखेंगे तो चौदह एक्स, यहाँ पर प्लस है तो प्लस लगा देंगे, फिर तेरह लिख देंगे यक्स, फिर प्लस में एक सौ बयासी बराबर जीरो, ठीक। अब ये हो जाएगा यक्स का स्क्वायर माइनस में चौदह एक्स माइनस में तेरह एक्स प्लस में एक सौ बयासी बराबर में जीरो है। कॉमन ले लेंगे तो यक्स हुआ कॉमन, तो एक्स माइनस का चौदह माइनस का तेरह कॉमन करेंगे तो एक्स माइनस का चौदह बराबर में जीरो, एक्स माइनस का तेरह और एक्स माइनस का चौदह बराबर में जीरो। तो अब इसके बाद से हम क्या कर देंगे, इसको x माइनस का तेरह बराबर में जीरो कर देंगे तो x बराबर में आपका तेरह हो जाएगा, ठीक। तो पहला आपका तेरह निकल गया, दूसरा संख्या आपका कितना निकलेगा, ये वाला है x माइनस का चौदह बराबर में जीरो है तो x बराबर में आपका चौदह, ये दूसरा निकल गया। बस यही अब सिंपल आपका आंसर आ गया, ठीक, हो गया क्लियर। अगला देखिए, अब देखिए अगला प्रश्न है, इसमें कहता है कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ है, ठीक है। क्रमागत कर रहा है, क्रमागत मतलब होता है लगातार, ठीक। धनात्मक पूर्णांक, पूर्णांक मतलब कोनो संख्या, ठीक है, दो चार छः आठ कोई भी संख्या हो सकता है, धनात्मक मतलब वो प्लस में होना चाहिए, ठीक। तो देखिए इसको हम कैसे हल करेंगे, सिंपल है। तो दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक, ठीक है, तो मान लेते हैं, माना पहला पूर्णांक हम मान लेते हैं कि यक्स, ठीक है, दूसरा पूर्णांक हम मान लेते हैं x प्लस में वन है, ठीक। कहता है कि जिनके वर्गों का योग, योग मतलब जोड़, ठीक है, इसका वर्ग करेंगे उसके बाद से जोड़ देंगे, ठीक है, वो कितना हो जाए तीन सौ पैंसठ हो जाता है। देखिए ऐसे करेंगे, प्रश्नानुसार लिखिए, प्रश्नानुसार, ठीक, वर्गों का योग, इसका हम वर्ग कर देंगे, ठीक, प्लस लगा देंगे क्योंकि योग कह रहा है तो, और उसके बाद से x प्लस वन का वर्ग कर देंगे, ठीक है। योग कितना है तीन सौ पैंसठ है, ये तरीका होता है, ठीक, क्लियर हो रहा है। अब यहाँ पर कर देंगे यक्स का स्क्वायर प्लस में ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर तोड़ देंगे तो ये हो जाएगा यक्स स्क्वायर प्लस में एक का स्क्वायर एक ही रह जाएगा, और उसके बाद से फिर इसको टू ए बी तो दो एक्स हो जाएगा बराबर में तीन सौ पैंसठ, ठीक। अब एक यक्स का स्क्वायर और एक यक्स का स्क्वायर हो जाएगा दो एक्स का स्क्वायर, ठीक, प्लस में एक प्लस में दो यक्स, इसको इधर बुला लेंगे तो तीन छः पाँच बराबर में जीरो, ठीक। अब इसको हम क्या करेंगे, घट रहा है घटा देंगे, तो दो एक्स का स्क्वायर इसको जब घटा देंगे, पहले ये वाला लिख लेते हैं कि दो एक्स इसको घटा देंगे तो माइनस का तीन छः चार बराबर में जीरो, ठीक। अब इसमें से क्या करेंगे, यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है, और ये भी आपका दो इसमें से कॉमन हो सकता है, ठीक है। कॉमन का सिंपल मतलब है कि, कि कितना कॉमन कर रहे हैं, तो दो कॉमन कर रहे हैं, तो दो से इसमें भाग करेंगे, इसमें भाग करेंगे और इसमें भाग करेंगे तो सब आपका कट जाएगा, ठीक है। तो वही चीज़ होता है, तो कॉमन हम डायरेक्ट यहाँ पर कर दे रहे हैं दो, ठीक। अब यहाँ पर दो से भाग करेंगे तो ये ख़त्म हो जाएगा, बचेगा यक्स का स्क्वायर। इसमें जब दो से भाग करेंगे तो ये दो खत्म हो जाएगा, तो केवल बचेगा यक्स। इसमें जब दो से भाग करेंगे तो वो कितना बचेगा, दो एक का नाम दो, बचा एक, दो अट्ठे सोलह, फिर आपका दो दूना चार बराबर में जीरो, ठीक। अब इधर दो ये क्या कर रहा है, गुणा कर रहा है, इधर जाएगा भाग करने लगेगा, बस ये आपका दो खत्म हो जाएगा, केवल आपका ये वाला बचेगा।
ठीक है, बचेगा यक्स का स्क्वायर प्लस में आपका यक्स माइनस में एक सौ बयासी बराबर में जीरो। ठीक, अब एक सौ बयासी को ऐसा तोड़िए कि यहाँ पर आपका एक आ जाए घटाने पर। ठीक, तो एक सौ बयासी को अभी हमने यहाँ पर तोड़ा है एक सौ बयासी को, ठीक, तेरह चौदह के रूप में, तो ये आपका चौदह और तेरह के रूप में टूटेगा। ठीक, तो सिंपल आपको ऐसे कर दीजिए कि यक्स का स्क्वायर प्लस में चौदह एक्स, फिर यहाँ माइनस है तो माइनस में तेरह एक्स, फिर माइनस में एक सौ बयासी बराबर में जीरो, और इसमें से आप क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे, तो यक्स हो जाएगा कॉमन, तो एक्स प्लस में चौदह, फिर यहाँ से आपका माइनस का तेरह कॉमन हो जाएगा, तो एक्स माइनस में माइनस यहाँ पर कॉमन होती है प्लस हो जाएगा, तो ये आपका चौदह बराबर में जीरो। अब इन दोनों एक साथ में एक्स माइनस का तेरह और एक्स प्लस में चौदह बराबर में जीरो। ठीक, तो प्लस वाला नहीं लेते माइनस वाला लेते हैं, तो x माइनस का तेरह बराबर में जीरो, तो x बराबर में आपका तेरह। ठीक, तो पहला इसमें पूर्णांक पूछ रहा था, तो पहला पूर्णांक आपका तेरह है, दूसरा पूर्णांक आपका चौदह है। ठीक है, हालांकि आप लोग ऐसे मत लिखिएगा, आप यहाँ पर नीचे यहाँ पर लिखिएगा प्रथम पूर्णांक तेरह, द्वितीय पूर्णांक चौदह, सिंपल इस तरीके से आपको आंसर लिख देना है, कहानी खत्म। ठीक है, हो गया क्लियर। अगला देखिए, अब देखिए यहाँ पर जो हमारा प्रश्न है, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है, कह रहा है कि dvighat samikaran टू एक्स का स्क्वायर माइनस में फोर एक्स प्लस में थ्री बराबर में जीरो के विविक्तर ज्ञात कीजिए और फिर मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब ये चीज़ क्या है, विविक्तर तो सभी लोग ज्ञात कर लेंगे, लेकिन मूलों की प्रकृति के जब मामला आता है वहाँ पर मामला कन्फ्यूजन हो जाता है, भाई क्या है ये। ठीक है, मैं आपको बताता हूँ क्या है ये। सबसे पहले ये हम लिख लेते हैं कि दो एक्स का स्क्वायर माइनस में चार एक्स प्लस में तीन बराबर में जीरो। ठीक, अब विविक्तर निकाल लेते हैं, तो विविक्तर के लिए फॉर्मूला होता है डी बराबर में वी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी। ठीक, अब इसके बाद से देखिए ये ए है, ये बी है, ये सी है। ठीक है, ए बराबर आपका है दो, बी बराबर है आपका माइनस का चार, सी बराबर है आपका तीन। ठीक, तो डी बराबर हम कर लेंगे बी स्क्वायर मतलब कि माइनस के चार का होल स्क्वायर, फिर माइनस में चार गुणे ए मतलब दो, फिर सी मतलब तीन, तो यहाँ पर आपका डी बराबर में चार चौका हो जाएगा सोलह, माइनस में चार दूना आठ, तरीका चौबीस, यहाँ पर आपका हो जाएगा चौबीस। ठीक, अब उसके बाद से डी बराबर में अब यहाँ पर आपका कितना माइनस का आठ बच जाएगा। ठीक, तो यहीं से आपका सारा मामला है। आपके बुक में मैं आपको दिखा देता हूँ कि सारा चीज़ दिया हुआ है। यहाँ पर आप देखिए, ठीक है, बुक में अगर देखेंगे तो इसमें देखिए लास्ट में यहाँ पर क्या कहते हैं कि जब सिंपल मैं आपको तरीका बताता हूँ कि जब ये जो वी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी मतलब कि डी की जो वैल्यू है जीरो से जब छोटा होगा तो लिखेंगे कि कोई वास्तविक मूल नहीं है। ठीक है, जब जीरो के बराबर होगा डी की वैल्यू तब लिखेंगे कि दो बराबर वास्तविक मूल होते हैं।
और जब वही d की वैल्यू जीरो से बड़ा होगा तब लिखेंगे कि दो भिन्न भिन्न वास्तविक मूल होते हैं, ठीक है। अब ये चीज़ होता क्या है एक्चुअल में, ठीक है, वो चीज़ मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या लिख सकते हैं कि कोई मूल नहीं है, ठीक है, लिख देंगे कि कोई वास्तविक मूल नहीं है, ठीक, यही आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन अब ये चीज़ है क्या आखिर में, ठीक है, तो मैं आपको एक तरीका बताता हूँ ये क्या है। आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, श्रीधराचार्य एक चचा थे, ठीक है, उनका एक फॉर्मूला है कि x बराबर में माइनस का b प्लस माइनस रूट में b स्क्वायर माइनस का फोर ए सी बटे में आपका टू ए। ये चाचा ने क्या किया था, ये वाला फॉर्मूला दिया था, ठीक है। इससे क्या होता है कि इसका आप गुणनखंड नहीं कर सकते, ठीक है, द्विघात जो बहुपद है ये, ठीक है, इसका आप गुणनखंड नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि देखिए दो तीन हो जाएगा छः, अब यहाँ पर जोड़ करके यहाँ पर आना चाहिए चार, ठीक है, छः को ऐसा तोड़िए कि जोड़े तो चार आ जाए, अब आप अबे नहीं करेगा चार, ठीक है, छः को ऐसा हम तोड़िए नहीं सकते हैं कि चार आ जाए जोड़ने पर। तो इस कंडीशन में इस समीकरण को हल करने के लिए इन्होंने ये वाला फॉर्मूला दिया था, ठीक है। तो जिसमें कह रहा है ना कि कोई वास्तविक मूल नहीं है, इसका कोई वैल्यू नहीं आएगा। कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ। बी के स्थान पर ये ए है, ये बी है, ये सी है, ठीक है, यहाँ पर लिखा ही है। तो बी के स्थान पर क्या रखेंगे, माइनस का चार, ऑलरेडी माइनस है, ये भी माइनस में है, तो हो जाएगा केवल चार, ठीक, प्लस माइनस अब रूट में कर लेते हैं, बी स्क्वायर मतलब कि इसका स्क्वायर कर देंगे तो चार चौका सोलह हो जाएगा, माइनस में चार गुणे ए का मान दो है, सी का मान तीन है, ये हो जाएगा बटे में टू ए, तो दो गुणे ए का मान दो, ठीक, तो यहाँ हो जाएगा चार प्लस माइनस रूट में, तो ये आपका चार दूना आठ तरीके चौबीस, तो सोलह माइनस चौबीस माइनस का हो जाएगा आठ, बटे में आपका हो जाएगा चार। अब कभी भी अगर माइनस में आपका रूट में कोई भी संख्या अगर आ जाता है तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ से आप हल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर माइनस में आ जाता है तब, अगर माइनस में नहीं आता है तब हम इसको आठ को बाहर निकाल सकते हैं, ठीक है, ये भी आपका निकल जाएगा, लेकिन आपको क्या हो जाएगा, दशमलव दशमलव बहुत सारा चीज़ में निकलेगा, ठीक। तो इसलिए ये क्या होता है, यहाँ से हम आगे हल नहीं कर सकते हैं, इसलिए लिखा जाता है कि कोई वास्तविक मूल नहीं है, ठीक। तो ये चीज़ था। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास अगला प्रश्न है, इसमें कहता है कि क्या निम्न स्थिति संभव है, यदि हाँ तो उनका वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए, ठीक है। कहता है कि दो मित्रों के आयु का योग 120 वर्ष है, ठीक है, चार वर्ष पूर्व उनके आयु का गुणनफल 48 था, ठीक है। तो क्या इसमें पूछ रहा है कि इनकी वर्तमान आयु निकालना संभव है, यदि हाँ तो बताइए कितना होगा, ठीक है।
तो दोनों मित्रों की आयु का जो योग है वो कितना है, बीस वर्ष। मतलब दोनों मित्रों के आयु को जब जोड़ा जाता है तो वो बीस वर्ष हो जाता है। तो अब हमें ये चीज़ नहीं पता है कि एक की आयु कितनी है, ठीक है, दोनों की अलग-अलग आयु हमें नहीं पता है। तो हम मान लेंगे कि माना पहले की आयु, ठीक है, पहले की आयु यक्स वर्ष है, ठीक है। अब दोनों को मिला करके बीस वर्ष है, अगर एक का यक्स वर्ष है तो दूसरे का कितना होगा, लिखेंगे कि दूसरे, दूसरे की आयु, तो बीस में से यक्स घटा देंगे, बीस माइनस एक्स है, ठीक, इतना हो गया। उसके बाद से कह रहा है कि चार वर्ष पूर्व उनकी आयु का गुणनफल अड़तालीस था, ठीक है, लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार चार वर्ष पूर्व, ठीक है, तो चार वर्ष पूर्व मतलब कि प्रेजेंट में जितने भी वर्ष के हैं इससे पीछे जाना है, पीछे जाना है मतलब माइनस करना पड़ेगा। तो x माइनस का फोर, फिर इसमें भी बीस माइनस का x माइनस का फोर कर देंगे, ठीक है, बराबर में कितना हो जाता है अड़तालीस, ठीक है। अब ये एक लाइन और लिख लेते हैं, x माइनस का फोर हो जाएगा, फिर इसको घटा देंगे तो आपका हो जाएगा सोलह माइनस का x बराबर है आपका अड़तालीस, ठीक। इसका इसमें गुणा करेंगे तो हो जाएगा सोलह एक्स, फिर इसका इसमें गुणा करेंगे माइनस का यक्स का स्क्वायर, फिर इसका इसमें तो सोलह चौका चौंसठ, फिर उसके बाद से इसका इसमें तो कितना हो जाएगा प्लस में चार यक्स बराबर में आपका अड़तालीस, ठीक। अब इसमें हम क्या कर देंगे कि इसको भी इधर ही बुला लेते हैं, ठीक, सोलह चार ये हो जाएगा बीस, तो सबसे पहले ये वाला, अच्छा देखिए ये वाला जो सबसे बड़ी वाली घात है ये माइनस में है, तो इसको हम प्लस में करना ज़रूरी है, तो इसको हम इधर लेके आते हैं, तो ये आपका हो जाएगा यक्स का स्क्वायर, फिर ये और ये जोड़ देंगे तो बीस इधर आ जाएगा तो माइनस में बीस यक्स हो जाएगा, ठीक। इधर आपका अड़तालीस है, ये भी इधर ही चला आ जाएगा, तो ये आपका प्लस में अड़तालीस, ये आपका माइनस में, ये भी आपका प्लस में हो जाएगा चौंसठ, ठीक। तो यक्स का स्क्वायर इधर कुछ नहीं बचा, जीरो हो गया, माइनस का बीस एक्स, इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा साठ चालीस सौ, आठ चार बारह, एक सौ बारह हो जाएगा, प्लस में एक सौ बारह, ठीक। अब ये चीज़ हमें बताना कि ये संभव है या फिर नहीं है, तो आप गुणनखंड करके भी देख सकते हैं कि गुणनखंड हो जा रहा है कि नहीं हो रहा है, और नहीं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, कि d बराबर में we square minus का फोर ए सी, तो b का मान कितना है ये वाला, ठीक है, माइनस का बीस का स्क्वायर, फिर माइनस में चार गुणे ए का मान कुछ नहीं है तो एक रख सकते हैं, ठीक है, नहीं भी रख सकते हैं, कोनो दिक्कत नहीं है। सी का मान एक सौ बारह, तो ये आपको कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा, ठीक। उसके बाद से चार दूना आठ, चार एक नम चार, फिर चार एक नम चार, माइनस लगा देंगे। अब ये बड़ा है तो माइनस का हो जाएगा अड़तालीस। अब हमने आपको क्या बताया था कि अगर d से इसकी वैल्यू अगर छोटा है तो इसमें क्या हो जाएगा, इसका कोई मूल नहीं होगा, ठीक है, कोई वास्तविक मान नहीं होगा। तो लिख देंगे कि या तो डायरेक्ट लिखिए संभव संभव नहीं है, बस इतना लिख दीजिए, आपका कहानी खत्म। ये आपको करना है, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये चीज़ भी आपको इजीली समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम लोग और भी क्वेश्चन हल करने वाले हैं। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।